वाहिगुरु जी का खाल्सा वाहिगुरु जी की फते सासंग जी आओ हुन आप जिनू असी सर्वन कराने अगियां तन तन श्री गुरु कोविन सिंग जी महराज दा अगे दा इतियास जेडा की राजा पींच अंदल जोड़े आवेया है वाहिगरू जी का खालसा वाहिगरू जी की फते सब्सक्राइब जी के जिना नू मिलके इक सारा इलाका बने आशीगा पाडी राजा मादा अलग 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 होन दे बावजूद भी उनादा सामराज जीड़ा सी ओ जम्मू तो लैगे ते हिमकुंट साहब बाला इलाका उस पासे तक फैले आव्या सीगा जिदे विच बाई सीगे दीव चान सीगे रानी चंपा दे पती कि आ वी ने जे पिछे त्यासरवन किता सीगा अस्ता पहले गुर्तेग भाधर साहब जीदा भी ते गुर्गोमिन सिंग्जी दे आज दे बारे वी जिसंगत वो अनानंदपुर साह पहुंचते ने तै आप जिने उसंगत सब् जिते गुरु साब रहन दे सीगे ओ सारा इलाका गुर्गोविन सिंग्जी दे पिता गुर्तेग भादर साहब जीनु पीम चंदी माता रानी चंपा द्वारा दिता गया सीगा रानी चंपा ने ओ सारा इलाका जिते की अनन्दपूर साहब वस्यावया हैगा ओ तंतंचिरी गुर्तेग भादर साहब जीनु पेड शुरूप देना चाया लेकिन गुरु साब ने पेड लैंड तो मना कर दिता उनना ने ओ सारी जगा रानी चंपा तो मुल्क खरीदी पैसा देखे अपनी माता देना ते उनना पट्टा लिखवाया ते उस इलाके दाना जिनु सी अनन्दपूर साहब देना ते जारने है गया उनना रखा गया चक नान की चक नान की या अनन्दपूर साहब पुराने समय विच जी स्थान ते होंदा सी गा उन्हों मक्षोवाल आख प्रवार गुरु साहब नाल बहुत पुराणा जुड़े वेने यानि की जिस्वकत छेमी पास्चाई गुरु हरगोबिन साहब होंदे सीगे उनाने राजा तारा चंदू गवालियर दी जेल तो छुड़वाया सीगा इते आप सारे जान दे हैगे हो कि तंतन शिरी गुरु हरगोबिन साहब जी छेमी पास्चाई उनानू जहांगीर ने कैद किता सीगा गवालियर दे किले विच ते उस वकत उन बवंजा राजावाँ दे विच राजा पीम चंदा जी दादा जी सीगे तारा चंद जी ओवी कै सीगे ते उनानू तंतन शिरी हरगोबिन साहब जी ने जिड़े बहुंजा राजे छुडाय वे सी उना विच्छों एक ओवी सी तो एस करके पीम चंदा सारा प्रवार जिड़ा उना दे पिता उना दी माता उना दे दादा गुरु करनल बहुत ही जुड़े वे सीगे ते पीम चंद भी कोई उस सुकत इना माड़ा बंदा नहीं सीगा लेकिन कहें देना कि जिस सुकत बंदे दी बुद्ध मारी जाए ते मती प्राश्ट हो जाए ते ओ मती प्राश्वोंड करके कदी-कदी किसी दे खिलाफ हो जानदा है गा तंतन शिरी गुर गोविन सिंग जिया महराज नाल पीम चंदी जड़ी रिलेशनशिप सीगी वो बड़ी लव एंड हेट रिलेशनशिप सीगी जथ उसी इतिहास पड़ोगे ते समझोगे ते तो आनू पता लगेगा कि अगे आन वाले एपिसोड भी सीधा जिकर करांगे कि जिनियां जंगा गुरु साब दियां मुगला नाल नहीं हुई या उस तो वज जंगा साड़ी पहारी राजामा नाल हुई या ते खास तो और ते पीम चंद नाल ओ पीम चंद ऐसा व्यक्ति सीगा जिनने गुरु साब नाल जंग भी की ती फिर माफी भी मंगी फिर जं दिता ते उन्हों जांगी फते दिवाई ते इतियास दजदा हैगा कि साड़े जिन्हें भी गुरू सीगे दस्वाँ गुरू खास और ते जिसको तसी गुरू गोभिन सिंगी महरादी गाल करने आगे उन्हादा त्यास पढ़ने आगे ओ किन्ने ही कोमल हिर्दे वाले सीगे उन्हांने कदे भी जंग दी पहल नहीं की ती जे कोई चड़ के सामने आनदा सीगा ते फिर उदा डट के मुकाबला कीता ते डट के जवाब देता ऐस सोगत असी गाल कर रहे हैं गया पीमचन दी पीमचन दे बारे वेच आपने उदा पछोकर जाने हा उदे परवार दे बारे वेच जाने हा सारे रिनाल गुरू साब दे संबंध जाने हून जिस सोगत पीमचन एक चिठी पेज के गुरू साब मुकेंदा हैगा कि मैं अन कशन जानद्भट साहब जिस वह अनद्भट साब जिसवोगत वो आनदा है गुरू साब भी शानों शौकत वएकर खका बकर रहाए जानदा है उदे मंद अंदर लालच इरखा कूट-कूटके परचांदी हैं ते ऐसी गाँ पीमचंद विनाश दाकारण जिसका केंदेने कि विनाश काले विपरीद बुद्धी ते पीम चंदा ओ लालच ओ इरखा ओ इगो उन्हों ले बैठी ते आज वीचे लिख्या हैगा कि जिस्वकत गुरु साब नू मिलन मासे पीम चंद आंदा है अपनी राजानी तो अनन्दपुर साहब ते गुरु साहब उन्हानू अपना साधी हाती पंज कला शस्तर एक संदल दी चौकी जिदे अंदर चौपर दा खेड़ खेड़ा जानदा सीगा उन्हों खोल के चौपर बन जानदी सी यानि की चैस बन जानदी सीगी एक जल पीन वाला कटोरा जिदे अंदर तर्टी ते आकाश दे रंगा दे द्रिश दिखा के आया सीगा ते ऐसरा दे होर बहुत सारे उपहार जिनू दे के पीमचंदी अखां खुली दी खुली रह जान दियाने तंतंच्री गुर्गोविन सिंग जी महराय दे शानों शौकत ते सारे उपहारानों वेक के जिस वकत पीमचंद अपनी राजानी वापस पहुंचता ह ते उद्धा सारा ख्याल सारा त्यान इको चीजी लगया होंदा है कि किस सरीके नाल मैं ऐसारी चीजां उपहार जड़े गुरु साब को ने ओहत्यालमा उदे करके उपने वजीराना सलाह करदा है ते पीमचंद अपने वजीर नूँ गुरु साब को एक स्निहा लेके पाती ते चाननी ते थोड़े उपहार जड़े ने उनानु दे देन इस्तमाल करन वास्ते व्यादी रसम खतम होंदे ही उनानु वापिस करते जानगे गुरु साब ने राजा पीमचंद वजीर नूँ आख्या कि ऐसारी चीजां साड़े धालूश तिक्खा ने सानु प्र वजीर पीमचंद को जानदा है कि गुरु साब ने ओ हाती ते चाननी देन तो इनकार कर देता है ते एस सुनके राजा पीमचंद बड़े ही क्रोध ही चाह जानदा है ते ओ आख्या हैगा कि मैं एचीजां ते गुरु साब को जरूर लेके ही रखांगा चाहे कुछ भी हो वजीर उनानू ऐसला देनदा हैगा कि गुरु साब नल चगड़ा नहीं करना चाहेदा उना दी सेवा करना ही साड़े वास्ते चंगा रहेगा लेकिन पीमचंद वजीर दी कोई भी काल नहीं सुनदा ते ओ अंकार विच आखदा है कि मैं बाईत आर्दे राजावादा ओ किस दी के नाल सानू ऐसी चीजा नहीं देंदे असी राजपू छत्री है गया असी सिखान दी तरीके नाल कोई बनिये लोहार या दरखान नहीं है गया ऐसारिया गल्ना पीमचंद ने बड़े ही अंकार इच आखिया नाल उनने एक चिठी लिखी जिदे बारे जित्यास कुछ इस दी के नाल जिकर आंदा हैगा कि जिदे विच राजा पीमचंद, राजा हरीचंद हंडूरिया, राजा करपालचंद कटोचिया, राजा केसरीचंद जस्वालिया, ते होर पडोसी राजावा ने उसला करके गुरू साब नों चिठी लिखी कि जाते तुसी अपन पत्र पड़के गुरू साब बड़े शांस रूप उस जिदा जवाब देने, जिदा की आसी लिख्या है कि उन्हान ने उस पत्र जवाब पत्र नाल देता, जिदे विचे लिख्या सिगा कि जिन्नीवी चीजां दी तुसी मांग कीती है कि एना विच्चों असी कोई भी च असी त्वाड़े वास्ते जंग वास्ते तयार है गया, एस तो बात शुरुवात होंदी है कि एक नए ध्याय दे जिदे विच पीम चन पे गुरू साब दे अंदर जड़ी जंग होई उदा जिकर आनदा हैगा, हुन त्वाड़े माने विच एक जग्यासा होएगी कि एसा इसारी गलना चल रही हैं सीगी, उसी दोरान गुरू साब जी ने एक रंजीत नगाड़ा भी बनवाया सीगा, उस रंजीत नगाड़े तमक सुनके लोगां ते हिर्दय कम जान दे सीगे, जिस वकत भी गुरू साब जान दे सीगे, किसी शिकार नूँ खेड़े नवास्ते जाकि ते होर ते उरंजीत नगाड़ा भी जान दा सीगा, पीम चंदे इलावा बाई तार दे होर भी जड़े राजा सी, जड़े उस इलाके वी रहन दे सीगे, उनानू गुरू साब जी एक ख्याती, प्रसिद्धी ते इनना सब कुछ जड़ा की राशी ठाट वरगा सीग देख के मानिच एक शुभा आनदा हैगा, एक फैम आनदा हैगा, एक डर भी आनदा हैगा, कि किते गुरू साब साड़े राज दे उत्ते कभजा करके ना बैजान, पर गुरू साब ते ऐस्ता करन वाले कदी भी नहीं सीगे, लेकिन जिस वकद ऐसा कुछ चल रहा होंदा ह गुरू साब जड़े मसंद ने, ओ आके माता नानकी जी नूँ बेंती कर देने, कि ऐस्वकद साड़े वास्ते ठीक नहीं हैगा, कि असी किसी राजा नाल जड़े की अथे देने, उना नाल जांक करिये, ते गुरू साब वास्ते ऐस चंगा होएगा, कि ओ टकराव दी स्थ किती विच ना आवन, माता नानकी जी, तंतंचिरी गुर्गोविन सिंग जी माराज नूँ उसकत बुलान देने, ते बुला के उनानू सारी चीजा समझान देने, ते उसी दौरान एक कटना हो रोंदी है कि, जिदनाल गुरू साब जी इलाका छड़े किसी होर स्थान दे उत्ते गए, उकटना ऐसी गी, कि नहां दा राजा सी गा, मेदनी परकाश, ते मेदनी परकाश दा, जिदा राज सी गा, गड़वाल दे राजा फटे चंदी सीमा दे ना लगदा सी, ते विच खाली आंदा सी गा, जमना दर्या, तोनों राजावाँ दे विच, काफी दु ते उसने सोचिया कि जे गुरू साब मेरे वल हो जान ते मेरे नाल आ जान ते मेरा ते राजा फते चंदे अंदर जिड़ा विवाद है शायद ओ खतम हो जाए ओ गुरू साब दे अगे बेंती करता है कि तुसी कुछ समय लई मेरे राज नहान विच आ जाओ राजा मेरनी प्रकाश दी बेंती जिसकत गुरू साब सुन देने ते नाल माता गुजडी जी ते माता नानकी जी नूपता लगदा है गा ते सारे ए निश्य कर देने कि अगर असी एथों कुछ समय लई कि किसी दूसरे स्थान दे उते चले जाईए ते तक्राव दी सिची टल सक दी है कि ते एदेनाल अननेसेसरी या बिना किसी वज़े दे जंग नहीं करनी पहेगी अज जिस स्थान दे आप जिन्हों सी लेके चलांगे ओ स्थान है का नहान दे राजा दी राजधानी तो टोका जिते की एक सोना गुर्दवारा साब शिचोबित है गुर्दवारा टोका साहर ते आज असी आप जी नू उस थान दे दर्शन करावांगे जिड़ा की नहान दे राजा मेधनी प्रकाश दे इलाके दे विच आन्दा हैगा आप उधे बारे विच भी सरुन करो संगे जी आज दे एपिसोड विच आप जी ने जानेया तंतन शिरी गुर्गोविन सिंग्जी महराज दा नौ वर्यान दा त्यास ते उस सारे त्यास विच आप जिनू पता लगया हुना दे संबन जिड़े की राजा भीम चन ते होर पहरी राजा हमाना नसी के दे शारे ते है नहान दे राजा मेद्नी परकाषिदा स्थान सीगा जिते ओ रेंदा लिच उस स्थान दे दो दो गुर्धारा wir底 ने पहले ऐसी ऊसस स्थान दे ते आप भीम चैलाव चालcell जिते गी अननादपुर वह गुरू जी वह गुरू जी वह गुरू कि ना सक दायो जो तुसाने करिया सी जी गुरु ग्रंथ चोंजी तेरे पंथ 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 चोंजी तोंजी तेरे पंथ चोंजी तोंजी तेरे पंथ चोंजी तोंजी तोंजी तेरे तेरियां वावा रमजा तेरियां वे बाबा वावा रमजा तेरियां वाहे गुरो जी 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 बब मौत मूरे यडगेसी जुल्मा दे नल लडगेसी वाहे गुरू जी वाहे गुरू छुके थोड़े पैरानू सरसाधे पाणी खडगेसी जी जी वाहे गुरू